आज एक साथी ने व्हाट्सएप पे मैसेज किया है, उन्होंने कहा है कि आप बहुत ghamandi हैं और इसको कम करें वरना आप पछताएंगे। पहले आप उस ऑडियो को सुन लीजिए।
आपके अंदर ghamand बहुत ज़्यादा हो गया है, ghuroor, उसको आप कम कर दीजिए, मेहरबानी होगी, नहीं तो आपको आगे चल के बहुत पछताना पड़ेगा।
सबसे पहले तो मैं उनको पहचानता नहीं हूँ कौन है, कोई और दूसरा मैसेज भी नहीं था, सलाम कलाम कुछ नहीं था, सिर्फ यही मैसेज था उनका। तो सबसे पहले मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि क्योंकि इंसान के अंदर जो गलतियाँ हैं ये ख़ुद जानता नहीं है इंसान। अगर उसको मालूम होगा कि ये गलत है तो फिर वो आदमी कभी वो काम नहीं करेगा। जानबूझकर गलती करना एक अलग बात है, लेकिन जो समझदार आदमी है वो कभी जानबूझकर गलती नहीं करेगा। तो जो मेरे अंदर खामियां हैं, जो कमियां हैं, अगर आप उसकी निशानदेही करते हैं तो मैं आपका जो है एहसानमंद रहूँगा। क्योंकि लोग होता ऐसे है कि किसी की भी कुछ भी तारीफ़ करते जाते हैं, उसके अंदर कोई खामियां हैं, गलतियां हैं, बताते नहीं हैं। जब लोग बताएंगे नहीं तो उस आदमी को कैसे पता चलेगा, क्योंकि वो तो सही समझ के कर रहा है। फिर उसके बाद ये भी बता देना चाहूँगा कि होना भी यही चाहिए, अगर कभी भी कोई आपकी खामियां और आपकी गलती बताए आपको, आप भी उसका शुक्रिया अदा करें और फिर ये सोचें वाक़यतन ये गलती, ये खामियां आपके अंदर है या नहीं है। अगर है तो अक्लमंदी की बात यही है कि आप उस गलती को फ़ौरन दुरुस्त करें, सही करें, क्योंकि वो आपका बताने वाला चाहे दुश्मन हो, लेकिन फ़ायदा किसका है? आपका फ़ायदा होगा, ताकि आइंदा चलकर ऐसी गलती से आप बच जाएंगे। और उसके साथ उन्होंने ये कहा है कि कम करें, ghamand कहा है, takabbur है मेरे अंदर कहते हैं, लेकिन अगर खुदा न खास्ता अल्लाह ऐसा न करे मेरे अंदर takabbur हो, तो कम करने की बात नहीं है, पूरा ख़त्म कर दिया जाए। Takabbur ज़र्रा से भी takabbur हो तो इंसान बर्बाद हो जाएगा। आप जो ये मशवरा दे रहे हैं कि कम करें, कम नहीं, takabbur हो तो बिल्कुल ख़त्म करें। फिर पछताने की बात क्या है, बल्कि आदमी इससे बर्बाद हो जाएगा, दुनिया आखिरत सब तबाह कर डालेगा अगर takabbur ज़र्रा से भी takabbur आ जाए। और अब उन्होंने क्यों कहा मुझे ghamandi, उन्होंने कहा तो क्यों कहा वो पता नहीं। अगर वो बता देते कि मैंने इस वजह से आपको ghamandi या takabbur आपके अंदर है, ऐसा मैंने कहा है, ये आपके अंदर है, तो मैं उस चीज़ को दुरुस्त करता। और मैं अब भी सोच रहा हूँ, गौर फ़िक्र कर रहा हूँ कि कौन सी ऐसी चीज़ है मेरे अंदर जो दूसरों को लगता है कि takabbur है।
जबकि मैं ये हमेशा कोशिश करता हूँ कि takabbur बिल्कुल राई के दाने के बराबर भी अंदर न आए। एक चीज़ है कि आदमी अपने आप को बड़ा समझता है कि मैं जानने वाला हूँ, इस चीज़ में मैं माहिर हूँ, बड़ा समझता है। ये takabbur नहीं है। Takabbur है क्या? अपने आप को बड़ा समझे और सबको हकीर समझे, सबको अपने आप से घटिया समझे। अब समझो आ गया takabbur उसके अंदर, ghamand आ गया, बर्बाद हो जाएगा आगे चल के। तो ये चंद बातें बहुत अहम हैं। किसी बुज़ुर्ग से किसी ने कहा कि आप इतना अदब कहाँ से सीखे हैं, किसने आपको ये अदब वगैरह बताया है कि ये ऐसा करना वैसा करना, ये सब आदाब जो हैं। उन्होंने कहा कि मैंने बेअदबों से सीखा है। कैसे? सवाल किया गया कैसे? उन्होंने कहा कि जो जिनको लोग कहते थे अरे बेअदब आदमी है, अब मैं देखता था कि उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें, कौन-कौन से काम उसके ख़राब हैं, अब मैं उन तमाम कामों से अपने आप को बचा लेता था। अब इस एतबार से मैं बाअदब हो गया, बेअदबों को देखकर मैंने अदब सीखा है। बुज़ुर्ग ने क्या खूब जवाब दिया। इसीलिए आप अपने आप को टटोलें, कभी भी takabbur अपने अंदर न लाएं। अल्लाह ताला मुझे समझ अता करे। और क्यों कहा, अगर वाज़ेह कर देते तो बहुत बड़ी मेहरबानी और बहुत बड़ा करम होता उनका। अल्लाह ताला अमल की तौफीक दे।
MARB Deeni Malumaat channel को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को जरूर दबाएं ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमारी हर वीडियो आप अपने चैनल में डाल सकते हैं। नीज़ हमारे साथ व्हाट्सएप पर जुड़ने के लिए आप अपना नाम और मुकम्मल एड्रेस के साथ ऐड लिखकर मेरे व्हाट्सएप नंबर 8908939343 को मैसेज करें।